नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों आप देख रहे हैं free gk practice set paper सभी एग्जाम्स के लिए। वीडियो आपके लिए टोटली फ्री है, आप देखिए, चेक करिए कितना क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर पाते हैं, कितना आपसे बनता है। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो इसी प्रकार के per day free practice set paper प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करिएगा, वीडियो आपके दोस्त भी ज़रूर पसंद करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है, 1855 से 1857 में डंका शाह नाम से कौन लोकप्रिय था? तो 1855 से 1857 में डंका शाह के नाम से अब Ahmadullah Shah, option number B इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अहमदुल्ला शाह जो है फेमस था, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, सत्याग्रह दर्शन पर आधारित गांधी जी के संघर्षों से कौन सा औद्योगिक श्रमिक वर्ग शामिल था? सत्याग्रह दर्शन पर आधारित गांधी जी के संघर्षों में से कौन सा औद्योगिक श्रमिक वर्ग शामिल था? तो राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए अहमदाबाद में ये सत्याग्रह जो है औद्योगिक श्रमिक वर्ग जो सत्याग्रह हुआ था अहमदाबाद में हुआ था गांधी जी का ये सत्याग्रह, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। टू ट्रीटीज ऑफ गवर्नमेंट का लेखक कौन है? टू ट्रीटीज ऑफ गवर्नमेंट का लेखक कौन है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो टू ट्रीटीज ऑफ गवर्नमेंट के लेखक जॉन लॉक है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। जॉन लॉक इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बुद्ध के उपदेश किससे संबंधित हैं? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए? बुद्ध के उपदेश किससे संबंधित है? तो आचरण की शुद्धता और पवित्रता से संबंधित हैं बुद्ध के उपदेश। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बटुकेश्वर दत्त की मृत्यु कब हुई थी? क्या उत्तर हो जाएगा? बटुकेश्वर दत्त की मृत्यु कब हुई थी? तो 20 जुलाई 1965 में, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। 20 जुलाई 1965 में बटुकेश्वर दत्त जी की मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, औरंगजेब का इस्लामी कानून को बृहत्तम सार संग्रह का नाम क्या है? औरंगजेब के इस्लामी कानून के बृहत्तम सार संग्रह का नाम क्या है? तो फतवा ए आलमगिरी औरंगजेब का इस्लामी कानून का सार संग्रह है फतवा ए आलमगिरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न है, सिराजुद्दौला की हत्या किसने की थी? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो मोहम्मद अली बेग ने, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। सिराजुद्दौला की हत्या मोहम्मद अली बेग ने की थी, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, महाराणा प्रताप की समाधि इनमें से किस स्थान पर स्थित है? महाराणा प्रताप की समाधि इनमें से किस स्थान पर स्थित है? तो उदयपुर इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। महाराणा प्रताप की समाधि उदयपुर नामक स्थान पर स्थित है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गुप्त वंश का प्रतीक चिन्ह क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुप्त वंश का प्रतीक चिन्ह क्या है? तो गरुड़ गुप्त वंश का प्रतीक चिन्ह है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा।
किसने मध्यकालीन विजयनगर की तुलना रोम से की थी? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए? मध्यकालीन विजयनगर की तुलना रोम से की थी तो डोमिंगो पेस ने। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। डोमिंगो पेस ने मध्यकालीन विजयनगर की तुलना रोम से की थी। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रीक ने राजनीति शास्त्र को किसकी मूल मान्यताओं के अनुसार देखा? ग्रीक ने राजनीति शास्त्र को किसकी मूल्य मान्यताओं के अनुसार देखा? तो ग्रीक ने राजनीति शास्त्र को जो है देखा नैतिक दृष्टि से। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए नैतिक दृष्टि की मूल्य मान्यताओं के अनुसार देखा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है? विश्व इतिहास में सबसे बड़ा तेल बिखराव कहां पर हुआ था? क्या उत्तर हो जाएगा? तो विश्व इतिहास में सबसे बड़ा तेल बिखराव जो हुआ था वो दक्षिणी चीन सागर में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, दक्षिणी चीन सागर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, बास्तील के पतन का संबंध किससे है? बास्तील के पतन का संबंध किससे है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बास्तील के पतन का, बास्तील के पतन का संबंध जो है 1789 की फ्रांसीसी क्रांति से है। राइट आंसर है option number B, right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस रानी का उपनाम ब्लडी मैरी था? किस रानी का उपनाम ब्लडी मैरी था? राइट आंसर हो जाएगा तो मैरी प्रथम, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। मैरी प्रथम का उपनाम ब्लडी मैरी था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मार्को पोलो किसके लिए विख्यात है? क्या उत्तर होगा? मार्को पोलो किसके लिए विख्यात है? तो ऑप्शन नंबर चीन, भारत और एशिया की यात्रा करने के लिए मार्को पोलो विख्यात है। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रूसी क्रांति का प्रारंभ किस शहर से हुआ था? क्या उत्तर हो जाएगा? रूसी क्रांति का प्रारंभ किस शहर से हुआ था? तो सेंट पीटर्सबर्ग इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। रूसी क्रांति का प्रारंभ सेंट पीटर्सबर्ग से हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मतपत्रों का सबसे पहले प्रयोग किस देश में किया गया? क्या उत्तर होगा बतलाइए। मतपत्रों का सबसे पहले प्रयोग किस देश में किया गया? तो प्राचीन यूनान में। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। मतपत्रों का प्रयोग सबसे पहले किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंग्लैंड का पहला प्रधानमंत्री कौन था? इंग्लैंड का पहला प्रधानमंत्री कौन था? तो Robert Walpole, option number C इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। इंग्लैंड का पहला प्रधानमंत्री था, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अफीम युद्ध किन दो देशों के बीच में हुआ था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? अफीम युद्ध जो है किन दो देशों के बीच में हुआ था? तो ब्रिटेन और चीन के बीच में हुआ था अफीम युद्ध। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? क्या उत्तर है?
द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो 1939 में। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। द्वितीय विश्व युद्ध 1939 में प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, हिटलर जर्मनी का चांसलर कब बना था? हिटलर जो है जर्मनी का चांसलर कब बना था? तो 1933 में। Option number D Hitler Germany का चांसलर बना था, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोर्सिका द्वीप किससे संबंधित है? क्या उत्तर हो जाएगा? कोर्सिका द्वीप किससे संबंधित है? तो नेपोलियन बोनापार्ट से संबंधित है कोर्सिका द्वीप। राइट आंसर हो जाएगा नेपोलियन बोनापार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यूनाइटेड किंगडम किसका एक उत्तम उदाहरण है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? यूनाइटेड किंगडम किसका एक उत्तम उदाहरण है? तो संवैधानिक राजतंत्र का उदाहरण है United Kingdom. Option number C सही उत्तर हो जाएगा। महावीर स्वामी की मृत्यु कब हुई थी? क्या उत्तर है? महावीर स्वामी की मृत्यु कब हुई थी? तो 527 ईसा पूर्व, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। महावीर स्वामी की मृत्यु 527 ईसा पूर्व हुई थी, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमेरिका ने अलास्का किस देश से खरीदा था? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? अमेरिका ने अलास्का किस देश से खरीदा था? तो रूस से अमेरिका ने अलास्का को खरीदा था। ऑप्शन नंबर रूस इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। वाटरलू कहां पर स्थित है? क्या उत्तर हो जाएगा? वाटरलू कहां पर स्थित है? तो वाटरलू बेल्जियम में स्थित है। ऑप्शन नंबर बेल्जियम इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लियोनार्डो दा विंची किस युग का प्रति-, प्रतिनिधित्व करता है? तो लियोनार्डो दा विंची जो है पुनर्जागरण युग का प्रतिनिधित्व करता है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अमेरिकी गृह युद्ध के फलस्वरूप किसका अंत हुआ था? तो अमेरिकी गृह युद्ध के फलस्वरूप दास प्रथा का अंत हुआ था। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। यूनानी मिथक में अपोलो किसका देवता है? यूनानी मिथक में अपोलो किसका देवता है? तो यूनानी मिथक में अपोलो चिकित्सा का देवता माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ताशकंद कहां पर स्थित है? क्या उत्तर है इस प्रश्न के लिए? ताशकंद कहां पर स्थित है? तो ताशकंद उज्बेकिस्तान में है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है उज्बेकिस्तान इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। और ये आपका सरप्राइज क्वेश्चन है, हिटलर के लिए शामी विरोधी नीति का क्या अर्थ था? इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में शेयर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं और आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें, जिससे पर डे के वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। अगर आप अपने दोस्तों को वीडियो की लिंक शेयर करना चाहते हैं तो ज़रूर करें, फ्री वीडियो है, आपके दोस्त ज़रूर देखेंगे। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।